हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग की पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। एक्चुअल में हमारे पास नोटिफिकेशन आया था, फुल नोटिफिकेशन RRB PO का और क्लर्क का, मतलब आरआरबी का होल बॉडी का, मतलब आईबीपीएस जो भी कंडक्ट कराती है उसका नोटिफिकेशन हमारा सात तारीख को वो डाउनलोड हुआ था। अब हालांकि हो तो गया था वो छः तारीख को ही रात में साढ़े ग्यारह बजे के आसपास में, तो उसका मैंने वीडियो भी मैंने तुरंत बनाया था। तो अभी उसमें एक चीज़ और भी निकल के आ रही है जो कि मैं और भी सोर्सेज से देखा हूँ और टेलीग्राम पे मेरे को स्क्रीनशॉट भी आ रहे थे इस चीज़ के। तो फिर मैंने लास्ट ईयर का नोटिफिकेशन निकाला, वो हैंडआउट पूरा फुल डिटेल जो नोटिफिकेशन होता है उससे कंपेयर किया, तो यहाँ पे दो तीन चीज़ें एक्स्ट्रा निकल के आ रही हैं। एक तो हमारा ये डॉलर, मैं आपको बताता हूँ पहले एक डॉलर की कहानी, ये थोड़ी सी काफ़ी नई है, लोगों ने देखा इसे, और एक स्टार की कहानी, और एक साथ में हम डॉट की भी कहानी देख लेंगे। हालांकि ये दोनों तो चीज़ें पुरानी हैं, लेकिन इसकी बात थोड़ी सी स्पेशल है। अब ये अगर आप देखोगे तो ये 2024 का, यानी जो हमारा सात तारीख को नोटिफिकेशन आया, यानी रात में साढ़े छह बजे अवेलेबल था हमारे पास। तो उसमें होता क्या है कि ये अपना स्ट्रक्चर हमेशा के तरह से बराबर ही होता है, मतलब सेम हमको पता है, उसी तरह से हमारी प्रिपरेशन भी चल रही है, तो इतना ध्यान नहीं भी जाता है। हमारा टोटल ध्यान होता है वैकेंसी के ऊपर कि वैकेंसीज कितनी है, और नॉर्मली इस पर इतना ध्यान देते भी नहीं अपन, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ध्यान में देने वाली बात ये थी, हालांकि मीडियम ऑफ एग्जाम की अगर हम बात करें तो स्टार पहले भी अवेलेबल था, मैं आपको अभी साइड बाय साइड कंपेरिजन भी कराऊंगा। तो अभी जो भी ये सिंबल यहाँ पे देता है ना, तो उसके बारे में ये कहीं ना कहीं आपको इन्फॉर्मेशन देता है नीचे कहीं पे, है ना। सो जैसे स्टार, अब जैसे ये स्टार जो अपने लगे हैं, ये डबल स्टार इसके बारे में बता रहा है, ये ऑब्जेक्टिव एग्जाम के बारे में कुछ डिटेल आपको देगा। ये इसी साल वाला हमारा एग्जाम है। और इसमें अगर हम बात करें तो ये डॉलर वाली साइन की, तो डॉलर वाला साइन जो हमें मिला है वो यहाँ पे एग्जैक्ट मिला है। अब ये स्टार की अगर हम बात करते हैं तो ये मीडियम ऑफ एग्जाम है, इसका मतलब हो सकता है कि हम वहां पे जाके अपनी लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू लाइक किस लैंग्वेज में हम अटेम्प्ट करना चाह रहे हैं या किस लैंग्वेज में हम क्वेश्चन देखना चाह रहे हैं, ठीक है। ये जो डॉलर आया है ये थोड़ा सा नया है, लेकिन इसके अंदर जो कॉलम में चीजें लिखी गई हैं वो सेम है, एज it is है। तो आपको तैयारी में कुछ बदलाव करना है या नहीं करना है वो मैं थोड़ा सा डिटेल में आपको एनालाइज करके बताता हूँ नोटिफिकेशन को। यहाँ पे कंपोजिट टाइम ऑफ 45 मिनट्स लिखा है, जिसमें आपको पता है ये हमारा ऑफिस असिस्टेंट का है, this is office officer scale one. इसमें भी हमारा वही सेम स्ट्रक्चर होता है, बस लेवल का थोड़ा सा डिफरेंशिएशन होता है। रीजनिंग एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी के 40 40 यानी टोटल 80 क्वेश्चंस आते हैं 80 मार्क्स के, और वो आपको 45 मिनट में करना होते हैं क्यूमुलेटिव। मतलब क्यूमुलेटिव नहीं बोलूंगा मैं, कंपोजिट बोलूंगा, क्योंकि इकट्ठा सिर्फ 45 मिनट होता है, कोई Sectional टाइमिंग नहीं होता है। सेम फॉर ऑफिसर स्केल वन, यहाँ पे भी 45 मिनट में, इसमें कोई बदलाव नहीं है। लेकिन यहाँ पे ना इन्होंने ये डॉलर साइन डाल के ये बता दिया कि हो सकता है कि अगर इनके इनका मन करे या बस चले, या ये इंफॉर्मेशन ये क्यों दे रहे हैं, क्योंकि इससे पहले तो दे नहीं रहे थे, तो अब हो सकता है कि ये अथॉरिटी है इनके पास कि यहां पे वो Sectional टाइमिंग डाल सकते हैं। मैं पढ़ के बताता हूं आपको, इसको थोड़ा सा जूम कर दूंगा मैं जिससे कि आपको क्लियर देखें। यहाँ पे ये वाली लाइन पढ़िएगा, IBPS reserves the right to make the duration of test separate for each test This will this will be duly communicated to the candidates in the information handout. तो देखो बीच में अभी आपको याद होगा आईबीपीएस में भी एक कुछ ऐसा सीन हुआ था जब हमारे मेंस में सेक्शन बट गए थे। मेंस में आपने देखा होगा क्वांट रीजनिंग में हमारे जो सेक्शन आए थे, सेक्शन ए और बी की कुछ चर्चा हुई थी उसमें, है ना। तो उसने भी अपना एक शॉर्ट हैंडआउट निकाला था और उसमें इंफॉर्मेशन दी थी और वो मेंस के पहले दी थी, मतलब प्रीलिम्स के बाद में, या आई थिंक लास्ट ईयर की बात है, लास्ट के लास्ट ईयर की बात है, और इसी समय ये इंफॉर्मेशन आई थी। लेकिन हालांकि ये तो नोटिफिकेशन हमारा पहले से आ चुका है। तो यहां पे इसने ये मेंशन किया है कि अगर मतलब इनके पास राइट्स हैं, अगर ये लोग चाहेंगे तो हो सकता है आपका एग्जाम के पहले या फिर आपको एक हैंडआउट के जरिए बता दिया जाएगा कि भैया अब से हम लोग यहां पे सेपरेट टाइम लेंगे, यानी Sectional टाइमिंग होगा, जैसा हमारा एसबीआई के एग्जाम्स में होता है और आईबीपीएस के PO और क्लर्क वाले एग्जाम में होता है, राइट। तो हो सकता है क्योंकि आईबीपीएस कंडक्ट कराती है इस बॉडी को भी, तो मेरे हिसाब से ये मेरा ओपिनियन है, this is not sure, but ये मेरा ओपिनियन है कि ये चीज कर भी सकता है क्योंकि इसके पहले उसने मेंशन नहीं की है और उसको करने में कोई दिक्कत नहीं है, because उस तरह के एग्जाम वो ऑलरेडी कंडक्ट कराता है, तो उसके लिए कुछ नया नहीं है और इसलिए शायद इसने इसमें शामिल किया है। और नहीं अगर चेंज किया तो भी उसने मेंशन कर दिया कि हम लोग मतलब कंपलसरी इसको करेंगे नहीं, हम हैंडआउट में आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे देंगे। अब सबसे बड़ी बात यह निकल के आती है, मैं थोड़ा सा ना आपको कंपेरिजन भी कराता हूं। अब जैसे ये 2023 वाला आप देखो ऑनलाइन एग्जाम स्ट्रक्चर्स, यहाँ पे ये ऑफिस असिस्टेंट का है और ये हमारा ऑफिसर स्केल वन का है। तो यहाँ पे कोई भी वैसा डॉलर नहीं है, डॉलर मींस यानी कि कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन हमारे पास यहाँ पे ऐसी नहीं है जो कि हमको बताती है कि यहाँ पे हमारा अलग अलग टाइम भी यानी Sectional टाइम हो सकता है। अच्छा, लेकिन सिर्फ प्री तक नहीं है, अभी तो मैंने आपको ये प्री दिखाया। इसके बाद अगर आप इसके मेंस का देखेंगे ना तो मेंस एग्जाम ऑब्जेक्टिव जो हमारा है ये ऑफिस असिस्टेंट का है और ये हमारा ऑफिसर स्केल वन यानी PO का है। तो यहां पे भी अगर आप देखोगे ना तो ड्यूरेशन वाली कॉलम में ये जो पूरा टेबल बना है हमारा, ये मैट्रिक्स बना है जो, तो इस वाली कॉलम में आप लास्ट में आके देखेंगे ना तो यहां पे भी डॉलर है, बट साइड बाय साइड अगर मैं 2023 का अगर मैं देखता हूं तो यहां पे कोई भी ऐसा नहीं दिया गया है। तो अब इस चीज को क्यों शामिल किया गया है? अगर ये सेपरेट टाइम करेंगे तो देखो प्री का तो हमें समझ में आता है कि कहीं ना कहीं अगर वो, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन में उन्होंने कुछ भी नहीं डाला, अदरवाइज ऐसा सिंबलिक फॉर्म में वो वहां पे नंबर ऑफ क्वेश्चन में भी डाल सकते थे। अच्छा, एक डॉट था, डॉट के बारे में मैं बताना चाह रहा था, ये मेंस में आता है। अब ये डॉट का मतलब आप इधर पे पढ़ सकते हो, नीचे कहीं पे बिल्कुल बॉटम पे लिखा होगा डॉट के बारे में भी। तो candidate opt can opt either four A और फोर बी। अब ये फोर ए और फोर बी यहाँ पे मेंशन किया गया है, this is four A and this is four B, officer scale one में भी और असिस्टेंट वाले में भी। तो ये डॉट हमें ये बताते हैं कि आपको इन दोनों में से कोई एक चूज करना है। This is language test जो हमारा होता है, ठीक है। तो डॉट स्टार और ये डॉलर नया है तो डॉलर के बारे में हम लोग को कुछ ये समझ में आता है। अब प्रीलिम्स में नंबर ऑफ क्वेश्चन वो चेंज करेगा नहीं। अगर मान के चलो कि उसने ड्यूरेशन चेंज करी तो ड्यूरेशन वो 45 ही रखेगा या 45 को 50 करेगा या 45 को वो 40 करके 20-20 मिनट्स देगा, तो इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। अगला हैंडआउट अगर आएगा तो बिल्कुल पता पड़ेगा, और अगर उन्होंने बोला है तो वो हैंडआउट के साथ में अपन को देंगे। अब ये हो सकता है कि जिस दिन आपका प्रीलिम्स का एडमिट कार्ड हो उसी के दिन या उसके एक दिन पहले हैंडआउट रिलीज कर दिया जाए, जिससे कि एग्जाम के पहले आपके पास एक सटीक इंफॉर्मेशन होगी कि ये चीज चेंज हो रही है या नहीं हो रही है।
दूसरा चीज, अब मेंस में भी अगर ये चीज होगी तो मेंस में टाइमिंग कैसे करेंगे, ये एक चुनौतीपूर्ण सवाल है कि मेंस में टाइमिंग को तुम कैसे बांटोगे, बिकॉज यहां पे अगर तुम देखोगे तो बाकी जो एग्जाम होते हैं उनसे ज्यादा सेक्शन होते हैं, क्योंकि ये कंप्यूटर का सेक्शन बढ़ जाता है। अब ये डिफिकल्टी के हिसाब से Sectional टाइम डालेंगे मेंस में या फिर नंबर ऑफ क्वेश्चन के हिसाब से, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन तो सब में फोर्टी फोर्टी है। तो अब इसमें थोड़ा सोचने वाली बात होगी कि क्या होता है। अब जो भी होगा वो बदलाव होगा, और ये बदलाव छोटा मोटा नहीं है, क्योंकि हमारी एक स्टूडेंट एज ए स्टूडेंट एक प्रिपरेशन एक माहौल में होती है, एक टाइम को हम मतलब एक स्ट्रेटेजी को दिमाग में लेके प्रिपरेशन करते हैं, और यही स्ट्रेटेजी हम लोग एज ए टीचर तुम लोग को सलाह भी देते हैं कि भाई इस तरह से इतने टाइम में ये, इतने टाइम में ये, पूरा हम लोग उसी टाइप से करते आ रहे हैं स्टार्टिंग से। बट अगर ये बदलाव है तो हमें अपने पढ़ने के तरीके को भी बदलना पड़ेगा, और जब ये हैंड आउट आएगा तो डेफिनेटली आपको एक सटीक जगह से सटीक तरीके से वो चीज पढ़ाई करना पड़ेगी, अदरवाइज आप अपना एग्जाम भी स्पॉइल कर सकते हैं, क्योंकि रिस्क है ना इसमें फिर, क्योंकि एक नई चीज हो जाएगी, क्योंकि टाइम अब नई चीज नहीं है वैसे, क्योंकि बाकी एग्जाम में तो Sectional टाइमिंग होती है, लेकिन हमारा एक माइंडसेट आरआरबी को लेके वो नहीं है ना, स्टार्टिंग से ही नहीं है, तो हमारा माइंडसेट अलग है। तो हमारे में से काफी मतलब मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट इसलिए भी आरआरबी का एग्जाम देते हैं क्योंकि वहां पे एक तो हिंदी और इंग्लिश में ऑप्शनल होता है, और दूसरा उसके प्रीलिम्स में इंग्लिश नहीं आती है, जो कि काफी मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स का रोड़ा भी बनती है। तो अब हु नोस, अब इससे फायदा कितना होगा और घाटा कितना होगा, मुझे कुछ फायदे दिख रहे हैं। अब अगर हैंड आउट आता है और इस पर अगर ठप्पा लग जाता है आईबीपीएस के थ्रू से, तो फिर अपन इसके फायदे के ऊपर बात करेंगे, और नहीं लगता है तो फिर जिस तरह से हमारी चल रही है प्रिपरेशन हम उसी तरह से करेंगे। तो हैंड आउट का बस थोड़ा सा ये रहेगा, घबराने वाली बात तो खैर नहीं है। अगर Sectional टाइमिंग होगा तो उसके फायदे बहुत हैं, वो फायदे मैं जरूर आपको गिनवाऊंगा, एक बार हैंड आउट का बस इंतजार कर लीजिए। आता है तो ठीक, नहीं आता है तो जिस स्ट्रेटेजी से हम लोग पढ़ रहे हैं उसी तरह से पढ़ेंगे। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगेगी। और मैंने वैसा नहीं बताया जो कि और भी यूट्यूब पे दो तीन वीडियो डल चुके हैं, मैंने वैसा बिल्कुल भी नहीं बताया, मैंने कुछ गहन उसके अंदर तक गया हूं और एज ए स्टूडेंट मैंने समझा है कि क्या क्या तकलीफें हो सकती हैं और क्या क्या इसके फायदे हैं, तो वो दोनों चीजें मैंने एनालाइज तो की है। अब जब अगर हैंडआउट की पता पड़ जाएगा कि भैया हाँ भाई फॉर श्योर आना ही आना है या आ जाएगा हमारे हाथ में, तो फिर हम उस चीज के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। Thank you so much, take care and all the best for the examination.